मौसम से जुड़ी इस वक्त एक नया अपडेट जारी किया गया जिसमें बता आया जा रहा है कि 36 गर्में अगले 24 घंटे में रात में फिर ठन बर सकती है रात के तापमान में 2-3 डिगरी की गिरावाट होने की संभावन है जहां उत्तर से आ रही हवाओ के चलते पारा गिर रहा है और इसके असर से जहां सरगुजा संभाग में लगातार तापमान गिर रही है तो वहीं बिलासपुर और दुर्गम में भी ठन बढ़ी मोसवी भाग के अनुसार दिन के तापमान में विशेज परिवर्तन होने की संभावनन नहीं है जबकि बलरामपुर में सनी मार को सबसे ठंड रहा यहां तापमान 4.9 डिगरी रिकार्डे किया गया वही दन तेवाड़ा में 31.1 डिगरी के साथ सबसे गर्मत था रैपुर ह इसे बीच बताया जा रहा है कि पिछले दो दिनों में निम्तम तापमान औस चार से पास डिगरी से कम है और अंभीकापुर जीले में निम्तम तापमान 5.4 डिगरी रहा जो औस चार डिगरी कम था जज़पुर में रात का पारच 6.8 कोरिया में 10 अगामें 3-4 दिनों तक तापमान और भी गीर सकता है इनके अलावा बताया गया कि दूर्ग जीले के अधिकतम तापमान में महमुली गिरावट रही वही निमतम तापमान दो डिगरी की गिरावट दर्जे की गई जहां शुक्रवार को रात का पारा 16.02 था जो सनीवार को दो डिगरी लुड़कर 14. 14.04 डिगरी रिकार्ड किया गया यह रहा मौसम का एक नया अपडेट जो कि हमने आप तक पहुचा दी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो इन्फॉर्माटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें साथ ही चैनल पर नए हो तो फॉरण सीजी शती न्यूज को सब् कीचेगा मिलते हैं नई जानकार्यों के साथ नेक्स्ट अपडेट में